Welcome back dear subscriber. तो आज की इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ कैपकट में कैसे हम trending photo transition video editing कर सकते हैं। प्रीव्यू आपने वीडियो के स्टार्टिंग में देख ही लिया था, बिल्कुल सेम वीडियो आज मैं आपको एडिट करके दिखाने वाला हूँ, वो भी बहुत ही सिंपल सा स्टेप में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखना एंड I hope आपको ट्यूटोरियल काफ़ी पसंद आएगा। तो अब अपनी वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो आपको पता ही होगा यार कि कैपकट को यूज़ करने के लिए हमें किसी वीपीएन से कनेक्ट होना पड़ता है। सो मैं यहाँ वीपीएन के पास आता हूँ एंड साउथ कोरिया सेलेक्ट करके कनेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। कनेक्ट हो जाने के बाद अपने कैपकट एप्लीकेशन को हम ओपन करेंगे। Then उसके बाद यहाँ पे आपको न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक कर देना होगा ना। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी फ़ोटोज़ ऐड करना है, जो फोटोज़ आप यूज़ करना चाहते हो स्टेटस क्रिएट करने के लिए। तो यहाँ पे आपको वीडियो एंड फोटो का सेक्शन मिलता है। फोटो के ऊपर आपको क्लिक कर देना तो काफ़ी सारे फोटोज़ देखने को मिलेंगे जो आपके गैलरी में होंगे, ठीक है। तो यहाँ से मैं भी यार टाइम लगे थोड़ा सा आपको ढूंढने में कि कहाँ पे फोटो है। तो आपको क्या करना, एल्बम के ऊपर क्लिक करना एंड यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा आपका सारा फोल्डर जहाँ पे आपके फोटोज होंगे, ठीक है। अब जो फोल्डर में आपका फोटो होगा उस वाले फोल्डर को सेलेक्ट कर लेना एंड लो भाई आपके सारे फोटोज देखने को मिल गए, ठीक है। Then उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी फ़ोटोज़ को सेलेक्ट करना है। सो जो फोटो आपको अच्छा लगता है वो सारे फोटोज़ को यहाँ पे जस्ट ऐड कर लेना, ओके। सो बेसिकली हमें सात आठ फोटोज़ की रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है। तो इतना ऐड कर लेंगे, ओके। फोटोज़ ऐड हो चुका। Then उसके बाद हमें इसे अच्छा से एडजस्ट करना होगा। तो सबसे पहले हम यहाँ स्क्रॉल करेंगे एंड फॉर्मेट के ऊपर क्लिक करेंगे। Then nine is to sixteen को आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। इस रेशियो को हम सेलेक्ट कर लेंगे, अपने फोटोज़ के ऊपर क्लिक करेंगे और इसे इस तरीके से जूम करके पूरा स्क्रीन में अच्छा से एडजस्ट कर लेंगे, ओके। तो यहाँ पे हर एक फोटो को मैं एडजस्ट कर लेता हूँ। Then उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ नेक्स्ट स्टेप। तो सारा फोटोज हमारा एडजस्ट हो चुका है, ठीक है, आप देख सकते हो ना। उसके बाद हमें यहाँ पे म्यूजिक ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। अब जो म्यूजिक मैं यूज़ कर रहा हूँ उसका लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से आप उसे डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। ना ऑडियो के ऊपर क्लिक करते, then sound के ऊपर क्लिक करते और यहाँ पे जस्ट फाइल को सिलेक्ट करेंगे एंड अपनी ऑडियो के ऊपर टैप कर देंगे तो हमारी ऑडियो यहाँ पे ऐड हो जाएगी, ठीक है। अब ऑडियो ऐड हो जाए then उसके बाद हमें उसमें बीट मार्किंग करना होगा। तो बीट मार्किंग कैसे किया जाता है, बहुत सिंपल है यार। ऑडियो के ऊपर आपको क्लिक करना एंड उसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल करोगे तो एक मैच कटआउट का ऑप्शन मिलता है, ठीक है। इसके ऊपर सिंपली सा क्लिक कर देना। Then उसके बाद आप इसे सुनो, ठीक है। आप सुनोगे तो आपको यहाँ पे समझ में आ जाएगा कि कहाँ पे बीट है। मीन्स कुछ दूर के बाद आपको यहाँ पे बीट्स सुनाई देने लगेंगे, ठीक है। अब जहाँ जहाँ आपको बीट्स सुनाई दें वहाँ पे आपको प्लस का एक बटन दे देना, मीन्स ये ऐड बीट के ऊपर टैप कर देना है, ठीक है।
तो जहाँ पे भी बीट आपको सुनाई देगा हर एक जगह पे इसे आप ऐड करना। तो मैं यहाँ पे कम्प्लीटली ऐड कर लेता हूँ बीट को सुन के, देन उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस दिखाता हूँ। सो यहाँ पे आप देख सकते हो सारे बीट्स को मैंने ऐड कर दिया, देन उसके बाद डन करेंगे। ना उसके बाद आप इसे प्ले करोगे तो आप वो सुन पाओगे कि कुछ दूर के बाद मीन्स यहाँ से फाइव सेकेंड से हमारे बीट्स आना स्टार्ट हो गए हैं, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, हमारी सारी फोटोज को अपने बीट के अकॉर्डिंग एडजस्ट करना होगा, ठीक है। तो फर्स्ट वाले फोटो के ऊपर क्लिक करेंगे एंड इसे यहाँ से स्क्रॉल करते हुए अपने फर्स्ट बीट के पास लेके आएंगे। अब बीट कैसे पता चलेगा, यहाँ पे देख सकते हो यार ये वाला जो येलो येलो दिख रहा है ना, यही बीट है, ठीक है। तो इतना ही दूर तक लाके अपने फोटो को एडजस्ट कर लेना। सो फर्स्ट वाला फोटो हमारे फर्स्ट वाले बीट के पास एडजस्ट हो चुका। देन उसके बाद सेकंड बीट के पास हम सेकंड वाले फोटो को एडजस्ट करेंगे। सो यहाँ तक मैं अपना सेकंड वाला फोटो को लेकर आता हूँ, ठीक है। एंड इसका ड्यूरेशन इतना ही दूर तक रखते हैं, ओके। तो इस तरीके से आप एडजस्ट कर लेना। एडजस्ट करने का एक सिंपल सा तरीका मैं बताता हूँ। फोटो के ऊपर क्लिक करना, स्प्लिट के ऊपर क्लिक करना एंड डिलीट कर देना, ठीक है। फिर से नेक्स्ट वाले बीट के पास आना, अपने फोटो के ऊपर क्लिक करना, स्प्लिट के ऊपर क्लिक करना एंड डिलीट कर देना। तो इस तरीके से करके हर एक फोटो को आपको अपने बीट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेना है। देन उसके बाद मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ कि हमें नेक्स्ट स्टेप पे क्या करना होगा, ओके। तो यहाँ पे सारा फोटो जो है वो हमारे बीट के अकॉर्डिंग एडजस्ट हो गया। अब इसे लास्ट वाले पार्ट को भी मैं कट कर देता हूँ, ठीक है। और ये वाले फोटो की हमें रिक्वायरमेंट नहीं होने वाली, ये सब एक्स्ट्रा फोटो है, तो इन सभी को हम यहाँ से डिलीट कर देंगे, ओके। तो सारा फोटोज हमारे बीट के अकॉर्डिंग एडजस्ट हो चुके हैं। नाउ इनमें एनिमेशन देने के लिए हमें सिंपली सब फर्स्ट वाले फोटो के ऊपर क्लिक करना होगा। देन उसके बाद आपको यहाँ पे एक एनिमेशन का ऑप्शन मिल रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना। देन आपको ना कॉम्बो में आना है, ठीक है। कॉम्बो में आप आओ एंड उसके बाद यहाँ पे आपको काफ़ी सारे इफेक्ट देखने को मिलेंगे। स्क्रॉल करके आपको जस्ट यहाँ पे ना बाइसेक्ट टू को सेलेक्ट करना है, ठीक है। आप यहाँ पे स्क्रॉल करोगे तो आपको बाइसेक्ट टू देखने को मिल जाएगा, आप उसे सिंपली से यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना। तो मैं थोड़ा सा स्क्रॉल करता हूँ एंड देख लेते हैं हमारा बाइसेक्ट टू कहाँ पे है, ठीक है। और सिंपली से उसे अप्लाई कर देंगे। बाइसेक्ट टू हमें मिल चुका है। अब इसके ऊपर सिंपली से क्लिक करते और ये अप्लाई हो गया, ठीक है। बट बाइसेक्ट टू अप्लाई होने के बाद आप देख सकते हो हमारा जो फोटो यार वो मीन्स रोटेट हो गया, उल्टा हो गया है, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं, उसे हम सीधा कर लेंगे। बट सबसे पहले इफेक्ट को अप्लाई करके आपको डन करना होगा। अब ये फोटो जो उल्टा हुआ है ना, इसे सीधा करने के लिए आपको फोटो को दोनों फिंगर से इस तरीके से रोटेट करना है, ठीक है। अपने दो फिंगर्स का यूज करके इस तरीके से आप इसे रोटेट करना, 180 डिग्री में जस्ट आपको रोटेट कर देना होगा। एंड लो भाई हो गया सीधा, क्या ही दिक्कत है, ठीक है। तो थोड़ा सा प्रोसेस हमारा बढ़ गया कि हमें सीधा करना पड़ा, बट क्या ही दिक्कत है, मीन्स हमने कर तो लिया, ओके। तो इस तरीके से फर्स्ट वाला आपको कर लेना होगा। नाउ ये जो आपको यहाँ पे बाकी इफेक्ट सॉरी फोटोज देखने को मिल रहे हैं, इनमें आपको इफेक्ट ऐड करना होगा। तो इफेक्ट कैसे ऐड करेंगे, अपने फोटो के ऊपर टैप करेंगे, एनिमेशन में आएंगे, एनिमेशन में फिर से आप इन में रहोगे तो इन में भी आपको काफ़ी सारे इफेक्ट देखने को मिलते हैं, जो अच्छा लगे आप उसे यूज कर सकते हो। फॉर एग्जांपल ये सेक थ्री अच्छा लगता है, ठीक है, तो इसे आप यूज़ कर सकते हो। अदरवाइज कॉम्बो में आओ, कॉम्बो में भी आपको काफ़ी सारे यहाँ पे इफेक्ट मिल जाते हैं, ठीक है। कोई इफेक्ट अगर आपको पसंद आ जाता है तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हो। ओके, जैसे कि ये डिस्टॉर्ट वाला भी काफ़ी सही लगता है, ठीक है। मैं इसे प्ले करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है, काफ़ी अच्छे वाले इफेक्ट है। तो जो आपको पसंद आएगा आप उसे यूज कर सकते हो। मीन्स सेकंड थर्ड ये सब जो फोटोज है ना, इनमें आपकी मर्जी चलती है कि कौन सा इफेक्ट आपको ऐड करना है, बट स्टार्टिंग वाले में ये बाइसेक्ट टू को ही ऐड करना होगा, ठीक है। बस यही मैं कहना चाह रहा था। तो देखो ये बाकी जितने भी फोटो है उनमें आपको जो इफेक्ट पसंद आते हैं उन्हें आप यूज़ कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे पेन राइट को मैं यूज़ करता हूँ, नेक्स्ट वाले में पेन लेफ्ट को यूज़ कर लूँगा, ठीक है। मीन्स एक क्या होगा कि कॉम्बो टाइप का रहेगा तो ज़्यादा बेटर लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं राइट और एक में लेफ्ट इस तरीके से करके यूज़ कर लेता हूँ। ओके ना उसके बाद इसे डन करते, देन उसके बाद मैं आपको इसको दिखाता हूँ तो आप देख सकते हो हमारा जो वीडियो है वो अप्रॉक्स से क्रिएट हो गया। जस्ट स्टार्टिंग में वो जो shake effect and flash effect था उसे ऐड करेंगे, तो उसे कैसे ऐड करना वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ये वाला इफेक्ट हो चुके हैं और स्टार्टिंग में वो जो हमारा सेक इफेक्ट एंड स्ट्रॉब वाला इफेक्ट था, मीन्स फ्लैश वाला इफेक्ट, उसे ऐड करने के लिए इफेक्ट के ऊपर क्लिक करना होगा, वीडियो इफेक्ट के ऊपर आना होगा। देन उसके बाद यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे, आप सिंपली सा पार्टी में आ जाओ, ठीक है। पार्टी में आओगे तो यहाँ पे आपको एक स्ट्रॉब का ऑप्शन मिलेगा, इसको सेलेक्ट करना एंड डन कर देना, ठीक है। और जितना दूर आपका फर्स्ट वाला फोटो है उतना दूर इसे रख देना, तो ये वाला इफेक्ट यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। आप देख सकते हो थोड़ा थोड़ा फ्लैश इफेक्ट आ गया है। उसके बाद बैक करेंगे और वीडियो इफेक्ट के ऊपर टैप करके जस्ट इस बार बेसिक में जाएंगे और सेक इफेक्ट को ले लेंगे हम, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिक में आते हैं और आपको यहाँ पे सेक इफेक्ट देखने को मिलेगा, तो इसके ऊपर क्लिक करके सिंपली से सेलेक्ट कर लेना, सेक इफेक्ट आ गया, ठीक है। बट देख सकते हो सेक इफेक्ट कुछ ज़्यादा ही मीन्स हमारी वीडियो को सेक कर दे रहा है, ठीक है। तो एडजस्ट के ऊपर क्लिक करके सिंपली से इसका इंटेंसिटी को फाइव या सिक्स रख देना, काफ़ी अच्छा रहेगा। और इसका भी ड्यूरेशन फर्स्ट वाले फोटो तक रख देंगे एंड इसे डन कर देंगे। ओके ना उसके बाद देख सकते हो हमारी जो वीडियो है वो कम्प्लीटली क्रिएट हो चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से करके आप ये वीडियो को क्रिएट कर सकते हो। एनिमेशन मैंने आपको पहले ही बोल दिया भाई, आपको जो पसंद आता है आप वो अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेना, ठीक है। देन उसके बाद सिंपली से एक्सपोर्ट वाले बटन के ऊपर टैप करके इसे एक्सपोर्ट कर लेंगे और भाई वीडियो बनकर रेडी हो चुकी। तो अपनी वीडियो को ख़त्म करते एंड मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में।